Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम महिलाओं में प्रयोग लाए जाने वाले एक सॉफ्ट जिलेटिन capsule के बारे में जानेंगे, जिसका प्रयोग खाने के लिए नहीं किया जाता है, बल्कि इसका प्रयोग वेजाइनल यूज मतलब महिलाओं के जननांगों पर रखने के लिए किया जाता है। यह सॉफ्ट जिलेटिन capsule तीन अलग अलग दवाओं का कंपोजिशन है, जिसमें CLINDAMYCIN, CLOTRIMAZOLE तथा TINIDAZOLE यह दवाइयाँ होती हैं। और इस capsule को जिस नाम से आप जानते हैं, जिस नाम से मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, हम उसको इसके ब्रांड नेम कहते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि C C T V capsule, Clingen forte capsule, mymazole capsule, Tinilact C L capsule, यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको आसानी से मिल जाते हैं। इस capsule में जो दवाइयाँ मिलाई जाती है उसकी स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो इसमें जो CLINDAMYCIN है, CLOTRIMAZOLE है तथा TINIDAZOLE है, ये तीनों ही सौ सौ मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है। अब इसके यूजेस को जान लेते हैं किन स्थितियों में इसको दिया जाता है। तो जैसा कि इस capsule में CLINDAMYCIN एक antibiotic दवा है, CLOTRIMAZOLE एक antifungal दवा है तथा TINIDAZOLE एक एंटी parasitic दवा है। तो इस दवा का प्रयोग फंगल infection, bacterial infection तथा साथ ही जो parasitic infection है, तीनों को ही ठीक करने के लिए लिया जाता है। सामान्यतः देखा गया है कि जो vaginal infection होता है यह bacteria की वजह से तथा फंगस की वजह से होता है, लेकिन कई बार यह मिक्स्ड infection होता है जो सामान्य medicine से ठीक नहीं होता, तो उस समय यह तीन कॉम्बिनेशन वाली capsule डॉक्टर द्वारा एडवाइज किया जाता है। जब महिला में vaginal infection होता है तो महिलाओं को जननांगों पर रेडनेस रहेगी, itching होगी, जलन जैसा महसूस हो सकता है, महिलाओं में वाइट डिस्चार्ज होगा, साथ ही ज़्यादा सीवियर हो जाने पर यह वाइट डिस्चार्ज बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होने लग जाता है, बेड odour आने लग जाती है, स्मेल आने लग जाती है। इस तरह की अलग अलग समस्याएं होती है। साथ ही महिला को यूरिन के समय दर्द भी हो सकता है। यह समस्याएं होती है जब महिला को vaginal infection हो जाता है और उस vaginal infection को ठीक करने के लिए यह जो सॉफ्ट जिलेटिन capsule है डॉक्टर द्वारा एडवाइस किया जाता है। इन सभी infection को मेडिकल टर्मिनोलॉजी में अलग अलग नामों से जानते हैं, जैसे bacterial vaginosis, candidiasis, trichomoniasis, यह तीन अलग अलग नाम से इसको जानते हैं। लेकिन यह सभी जो बीमारियां हैं, सभी जो infection है, उन सभी का लक्षण इसी तरह के होते हैं और यह टेबलेट इन तीनों को ही ठीक करने में सक्षम है। अगर जानें इस टेबलेट को लेने पर महिला को क्या-क्या साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं, तो इसमें जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें जिन चीज़ों को, जिन सिम्टम्स को आपने कम करने के लिए इसे लिया है वह बढ़ जाएंगे, जैसे कि redness, itching, swelling, burning sensation, urine के साथ जो दर्द हो रहा है वह, ये सभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। साथ ही महिला में रेड डिस्चार्ज भी हो सकता है। अगर ये या इसके अलावा भी दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें, जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। अगर यहाँ पर हम जानें यह capsule महिलाओं में किस तरह से कार्य करता है, किस तरह से vaginal infection को ठीक करता है, तो जैसा हमने जाना था कि CLINDAMYCIN एक antibiotic दवा है जो हमारे शरीर में bacteria की ग्रोथ को रोककर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है। जो Clotrimazole है ये एक antifungal दवा है जो फंगस की सेल मेम्ब्रेन है इसको लीकेज करती है, डैमेज कर देती है, जिस कारण से फंगस की ग्रोथ नहीं हो पाती, तो फंगल इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। साथ ही जो Tinidazole है एंटी पैरासाइटिक दवा है जो पैरासाइटिक ग्रोथ को रोककर इन्फेक्शन को ठीक करती है। इसी तरह से तीनों दवाइयाँ मिलकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को, फंगल इन्फेक्शन तथा पैरासाइटिक इन्फेक्शन को, मिक्स्ड इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस कैप्सूल को महिलाओं में किस तरह से दिया जाता है, इसका प्रयोग कैसे करना होता है। तो महिलाओं में डॉक्टर द्वारा इस कैप्सूल को प्रतिदिन एक यूज़ करने की सलाह दी जाती है। इसको रात को सोते समय vagina में इंसर्ट करना होता है, जननांगों में रखना होता है। उसके लिए इस कैप्सूल के साथ में आपको एप्लीकेटर मिलता है, उसका प्रयोग आप ज़रूर से करें। इस कैप्सूल की स्ट्रिप में सात कैप्सूल पैकिंग में आते हैं, तो इन सात टेबलेट को कम्प्लीटली आपको यूज़ लेना है, तभी इसका कोर्स पूरा होगा। अब इसको किस तरह से रखना है उसको अगर जानें तो इस कैप्सूल को यूज़ लेने से पहले आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना है, जिससे कि हाथ पे जो कोई इन्फेक्शन है वह आपके जननांगों तक नहीं जाए। और उसके बाद में जो कैप्सूल है उसको स्ट्रिप में से निकालें और जो एप्लीकेटर दिए उसमें इंसर्ट कर दें। फिर आप पीठ के बल बेड पे लेट जाएं और आपके पाँवों को कुछ इस तरह की पोजीशन में कर लें। हो सके तो इसको आप घुटनों को चेस्ट की तरफ भी मोड़ सकते हैं और घुटनों को सीधा करके जो पोजीशन पिक्चर में दिखाई दे रही इस तरह से भी रख सकते हैं। अब जो एप्लीकेटर दिया है इसको आप अपने जननांगों में इंसर्ट करें और जो पीछे लिड दे रही है इसको दबाएं, जिससे कि जो कैप्सूल है यह आपके शरीर में चली जाएगी। और उसके बाद में आपको लेटे रहना है। जब आप इस कैप्सूल का प्रयोग करते हैं तो उसके बाद में आपको कम से कम दो से तीन घंटे तक लेटे रहना है, इसीलिए डॉक्टर द्वारा आपको इसे रात में लेने की सलाह दी जाती है। जब रात में इसका प्रयोग करते हैं तो पहले आप टॉयलेट हो आए, उसके बाद में सोते समय इसका आप प्रयोग करें। कई बार कंडीशन हो जाती है रात को इसका प्रयोग नहीं कर पाते, तो जब दिन में आप प्रयोग करते हैं तो कम से कम दो तीन घंटे इस टेबलेट का यूज़ करने के बाद आप लेटे रहें। कुछ सावधानियां इस टेबलेट को यूज़ करने के बाद में कि जो एप्लीकेटर है उसको प्रत्येक बार अच्छी तरह से साबुन से, सर्फ से धो लेना चाहिए, जिससे कि इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ने का चांस नहीं रहे। एक एप्लीकेटर को सिर्फ एक ही महिला प्रयोग करे, मल्टीपल फीमेल्स को इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। साथ ही कई बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब इस कैप्सूल का इंसर्ट करते हैं तो सुबह उठने पर हल्का सा वाइट डिस्चार्ज लगता है, तो उससे बिल्कुल नहीं घबराएं। जो कैप्सूल आपने इंसर्ट किया है उसकी जो थोड़ी सी मात्रा है एब्जॉर्ब होने के बाद में आपकी बॉडी से बाहर आई है। जो मात्रा बॉडी से बाहर आती है वो एक्सेस होती है, मेडिसिन उसमें एब्जॉर्ब हो चुकी है। लेकिन यहाँ ध्यान रखिए, यदि आपको रेड या ब्राउनिश कलर का डिस्चार्ज हो रहा है तो हो सकता है इसका साइड इफेक्ट हो, उसके लिए आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। यह कैप्सूल यूज़ करने के बाद में आपको शारीरिक संबंध भी नहीं बनाने, ये भी आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। इसके बारे में मुझे कई बार पूछा जाता है क्या वेजिनल टेबलेट यूज़ लेने के बाद में शारीरिक संबंध बना सकते हैं, तो बिल्कुल ही नहीं बनाना।
प्रेग्नेंट वुमन अगर कोई है तो उसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर, पहला, दूसरा तथा तीसरे महीने में इसका प्रयोग नहीं लेना चाहिए। साथ ही उसके बाद में भी अगर सिर्फ डॉक्टर एडवाइस करे तो उसी समय लेना चाहिए। और कोई महिला है जो इस कैप्सूल को डॉक्टर से लेके आई है और उसके तुरंत बाद उनको पीरियड शुरू हो गया है, तो पीरियड के दौरान इस कैप्सूल का प्रयोग नहीं करें, आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इस तरह से अगर सावधानी रख के इस कैप्सूल का प्रयोग करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। और अगर बहुत ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हो गया है, आपको कैप्सूल लेने से ज़्यादा फायदा नहीं हो रहा है, तो डॉक्टर के द्वारा कुछ ओरल मेडिसिन भी दी जाती है, जिसमें antibiotic medicine दी जाएगी, antifungal medicine दी जाएगी और आपको कुछ बात के लिए भी कहा जाएगा। वो अगर सीवियर केस है उसी में किया जाता है। सामान्यतः ये कैप्सूल काफ़ी रहता है। अगर आपको थोड़ी बहुत भी समस्या हो रही है तो तुरंत अपने नज़दीकी अस्पताल में डॉक्टर से मिलें, जिससे कि आपको इस वेजाइनल डिस्चार्ज के लिए, vaginal infection के लिए जल्दी से ट्रीटमेंट दिया जा सके और जल्दी से इसे आप ठीक कर सकें। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी clingen forte soft gelatin capsule के बारे में, जो एक vaginal infection को ठीक करने का कैप्सूल है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नई टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।